एक किंग जो गे है अपनी वाइफ के साथ अपने फ्रेंड को सोने के लिए कहता है यह सब कॉम्लिकेट हो गया क्योंकि एक किंग अपने फ्रेंड से प्यार करता था और इसके बाद लव, बिट्रेयल और रिवेंज इसके एक टेल स्टार्ट होती है अगर आपको वीडिया चलगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा अब बिना किसी तरीगे स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हैं हमें बताया जाता है कि एक किंग छोटे लड़के को ट्रेंड करता था ये बड़े होकर हमेशो उसे गाड़ करते थे ये उसके लिए कुछ भी कर सकते है किंग का बच्पन में एक फ्रेंड बना जिसका नाम था हॉंग हॉंग को उसने ट्रेंड किया इन दोनों में अच्छी फ्रेंडशिप बनी ये एक साथ म्यूजिक बचा दे थे सब कुछ चीजे एक साथ कर दे थे अब इसके बाद ये दोरों बड़े हो चुके है इनके बैलेस का एक आदमे एक सर्वंट से बहुत प्यार करता था और उसे लेकर यहाँ से दूर भाग रहा था होंग उसका पीछा करता है फिर से बैलेस में लेकर आया किंग से धोगा करने की सजा डारेक्ली मोथ है जो भाग गया था ये होंग का फ्रेंड है होंग ने किंग से कहा इबलीज उसे इस तरह के से कोई भी पनिश्मेंट मत देना किंग गे था और वो हॉंग से प्यार करता है इसी वज़े से उसका सब कुछ कहना मान लेता है पैलेस में आकर हॉंग ने डिकले रखिया कि हमारे फ्रेंड को कोई भी मारे का नहीं यहाँ पर उसका दूसरा फ्रेंड जिसका नामे नो तक इसे इसे प्रॉल्म होती है वो कहता है सजा सजा होती है किंग के कानों में खुसपुस करकर उसके डिसीजन बदलना बन कर दो उस पर बहुत ही गुस्ता था किंग और हॉंग जब अकेले थे तो किंग हॉंग से बुच्छता है तुम भी तो बहुत साला से मेरे साथ हो क्या अगर तुम्हें ऑपरजुनिटी मिलती तुम भी किसी के साथ भाग जाते है हॉंग कहता है ऐसा कभी भी नहीं होगा इसके बाद किंग से मिलने के लिए क्वीन आई वो कहते हैं एमपरर यहाँ पर आने वाला है यानि कि किंग के ऊपर किसी और का राज है एमपरर आने पर क्वेशन करेगा कि किंग को अब तक कोई भी सन नहीं अगर ऐसा हुआ तो किंग को बदल दिया जाएगा इस प्रॉलम को सौल करने के लिए किंग के बास अब तक कोई भी ऑप्षन नहीं है क्वीन जब बाहर आई तो हंग से बात करती है कहती है ज़ादा किंग के करीब मद रहा करो तुम बर भी लोग शक ले सकते है क्वीन को किंग और हॉंग के बारे में सब कुछ पता था अगली दिन किंग और क्वीन ये बाहर घुमने के लिए आय होए थे वो जब क्वीन से फर्स टाइम मिला था तो उसने क्वीन को बहुत ही ब्यूटिफुल सा निकलेज दिया था वो आज भी पहन रही है किंग को ये बहुत अच्छा लगता है वो गयता है तुमने मेरे लिए गाना गया था आज भी गाना गाओ क्वीन भी ब्यूटिफुल सा सिंग करती है तब इन पर हमला हो गया इस हमले में हॉंग किंग को प्रोटेक करता है पर किंग इंजोर हो गया इनका सेनापती हॉंग पर बहुत ज़ादा गुस्ता हो गया गयता है तुम्हारा जौब है किंग को प्रोटेक करना किंग जखमी हालत में था पर फिर भी कहता है कि हॉंग नहीं होता तो मेरी डेध हो जाती है हॉंग को बहुत पुरा लगा हॉंग ने इस इंसिटन्ट को इन्वेस्टिगेट किया उसे पता चला कि उसके बैलेस के कुछ लोग इसके पीछे थे और वो बहुत ज़ादा पावरफुल है क्योंकि वो डारेक्टली एंपरर के लिए काम करते है इन सब का मिलकर किंग बदलने का प्लान है जब तक हौंग 100% शुर नहीं तब तक कुछ भी कर नहीं सकता इसके बाद एंपरर आया किंग को कोई बेटा नहीं तो किसी और को किंग करने वाले थे पर क्विन कहती है अब तक किंग यंग है ने कभी भी बेटा हो सकता है राद में इसी इशो को लेकर क्विन किंग के पास आयी थी वो गयती है हम प्रिटेंड करेंगे कि एक साथ सोय थे किंग कहता है, हमारे पास और एक option है, वो हॉंग पर trust करता है, और हॉंग queen के साथ intimate हो सकता है, अगली रात सब arrangement किया गया, हॉंग ने queen के साथ intimate होने के कोशिश की, पर वे बात कर नहीं पाया, अगली दिन ये बात king को बता देता है, किंग कहता है, तुम्हारे पास और दो जा किंग इन्हें इंटिमेट होता देख रहा था अगली दिन किंग ने होंग से पुछा किसी लड़की के साथ होना कैसा था होंग कहता है मैं सिर्फ अपनी ड्यूटी कंप्लीट कर रहा था यह सब वेर्ट है तो उसने का क्या आप पर जो हमला हुआ था उसे इन्वेस्टिकेश था तो अपने कुछ आदमियों को भेज देता है जो भी अटैक हुआ उसमें क्वीन का नेकलेस टूट कया था उसी तरीकी का नेकलेस हॉंग ने इस टाउन में देखा तो क्वीन के लिए बाय कर लेता है किंग के आदमियों से फिर से घर ले जाने के लिए पर फिर वी बिमार थी जब भी बिमार बढ़ता था तो हॉंग उसे इस पेशल ड्रिंग देता है किंग ने अपने लोगों से कहा कि वही ड्रिंग को दीजिए वो गहते हॉंग ने सुबाए क्वीन को दिया था किंग सप्राइस्ट हो गया कि हॉंग उसके पीछे क्वीन से मिल रहा है राद में हॉंग से बात करता है कहता है तुम्हारा ड्रिंग लेकर क्वीन के पास जाओ हॉंग ने उसे सच बताया नहीं वो कहता है कि रॉयल सर्वंट ये सब कुछ सही से कर लेंगे अगले दिन किंग ने क्वीन और हॉंग को बुलाया कहता है क्वीन की दबियत लास्ट बहुत ही बिगट गई थी अब थोड़े टाइम तक इन दोनों को गैब देना है यहाँ वर हम देख सकते हैं कि क्यूइन और हॉंग में एट्रेक्शन हो चुका था उसे मिलने के लिए उसने जो निकलेस लाया है उसे दे देता है रात में किंग को बेटा हो इसके लिए पैले कई मिलने वाली हैं के रात की पर इस ने हमला क्या था उसका मिनिस्टर है तो आज रात उस पर नज़र रखने के लिए उसको भीज दिया जाता है वर होार्स से वह हौंग को गिफ्द देनवाला था वह हौंग का याज वहिए आने के लिए आना ah जाता है वहाँ खॅआ-ज अग क्वीन के पास था वो उसके साथ इंटिमेट हो रहा था किंग ने उसका बहुत वेट किया रात हो गई पर फिर भी हॉंग वापस नहीं आया अग क्वीन थोड़ी दिनों के लिए बाहर जाएगी तो मिल नहीं पाएंगे तो उसने हॉंग को ड्रिंक ओफर किया वो गहती है तुम हमेशा किंग के साथ रहते थे मैं बहुत ही जेलस हो जाती थी क्वीन ने हॉंग के लिए स्पेशल राइस के एक भी बनवाय हुआ है यह दोनों आज बहुत ही सैड थे एक दूसरे को लाइक तो गरते पर कभी भी एक साथ हो नहीं सकते रात में हॉंग बहुत ही ल प्रेटल के बारे में इतना सब कुछ पता है तो मुझसे लड़ो मुझे की तरह मत समझना सही से लड़ना फिर यह दोनों स्वाड फाइट करते हैं इसमें हौं किंग पर वार कर नहीं पाया किंग कहता है तलवार जलाने में सोल लगती है कोई टेकणिंग नहीं उसे समझ गया था कि उस पर चीट कर रहा है उसे लॉयल्टी दिखाने के लिए कहता है नेकसिन में देखते हैं पैलेस के कुछ लोग जो किंग के खेलाफ है इनकी मीटिंग जल रही थी इन्होंने डिसाइड कि किंग को ओर्थ्रोन करने के बाद वो क्वीन के ब्रदर को किंग बनाएं किंग इस वाद से बहुत ही गुस्सा हो जाता है कहता है पैलेस में फिस्टो जो भी टेटर है इन सब को बुलाएंगे और वहाँ मार डालेंगे सिर्क क्वीन का ब्रदर यहां नहीं होगा उसे जाकर उसके घर में मारेंगे ब्रदर को मारने का ओर्डर यह हॉंग को दिया हॉंग बेचारा बहुत ही टेंशन में था वी क्वीन के ब्रदर को कैसे मार सकता है पैलेस में फिस्ट हुआ और की ने सब लोगों को मार डाला हॉंग क्वीन के ब्रदर के पास दो गया पर उसने उसे छोड़ दिया कहा कि हमेशा के लिए यहां से दूर चले जाओ किंग स् गये थी रात में वो और हॉंग फिर से मिले उससे बुछती है क्या तुमने मेरे ब्रदर को मार डाला हॉंग कहता है मैंने उसे जाने दिया नेक्स दे किंग ने फिर से हॉंग और क्वीन को बुलाय हुआ था वो गयता है अब हम फिर से इंटिमेट होना स्टार्ट करेंगे पर इस बार हॉंग क्वीन के साथ इंटिमेट नहीं होगा किसी और को भीजेगा क्वीन इससे अपसे ठोके वो गहती है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो यह मेरा आपमान है किंग कहता है कि तुम दोनों को पता नहीं कि मैंने डिसीजन क्यों लिया है यानि कि उसने उन्हें बता दिया कि उसे सब कुछ पता है राद में क्वीन ने होंग को बुला है कहती है हम यहां से भाग चलते हम कहीं भी रह सकते होंग ने जो भी किया तो मुझे मार डाली है किंग कुछ भी नहीं बोलता और वहां से चला जाता है होंग अपने घुटनों पर ही उसी गार्डन में बैठा रहा इसे ही एक दो दिन गुजर गए किंग फिर होंग को बुला कर कहता है यह जाओ और बॉर्डर बस सवर करो जब तुम वापस आओगे तब हम देखेंगे होंग के रिजेक्शन के बाद क्विन बहुत ही ज़्यादा अपसेट थी उसने व्रिस्टार्ट कर सुसा रहा था रावद में उठकर चला जाता है कुईन उसे कहती है कि मैं प्रेगिनंट हो अगर किसी को भी पता चला तो किंग उसे मार डालेगा होंग गयता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा वह चायल को वेलकम करेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा वह वहाँ से जा रहा था पर फि खशक हो गया वह उसे गजहता है तुमने मुझसे कहा था यह सब कुछ फिर से नहीं होगा प्राइवेट पार्ट को कट कर देने का ओर्डर दिया बाद में किंग को क्वीन की प्रेग्नेंसी के बार में पता चला, वो अपने आदमी से बुछता है कि ये बात किसी को भी पता ना चले, वो बेटा मेरा हो, इसके लिए क्या करना चाहिए, अब जिसको भी पता है, इस सब को ए मार डालेंगे, किंग हॉंग को मार नहीं सकता, तो रात में उसे मिलने के लिए आया, वो उसे कहता है, जैसे चीज़े पहले थी, वैसे सब कुछ हो सकता है, अगर तुम फिर से मेरे बास वापस आ जाओ, और हॉंग ने इसके बार में कुछ भी नहीं कहा, क्वीन को जब पता चला, कि किंग उसके चायल को एक्सेप्ट कर होंग फिर इसके लिए मान जाता है, घर से बहुत दूर जाने के बाद उसे पता चला, क्वीन ने सिर्फ उसे सेफ करने के लिए जोट कहा था, किंग को पता चला, कि क्वीन ने इस सब कुछ किया है, तुसे बुला लेता है, उसने कहा कि अगर तुमने मुझे बताया नहीं कि हौंग कहा है तु बहुत बुरा होगा क्विन कहती कि मुझे माल डालो पर फिर भी में तुमें नहीं बताऊंगी किंग कहता है कि इतनी आसानी से नहीं मैं बदला लूँगा तुमारे बेटे को एक ठेटर के बेटे के तरह बड़ा करूँगा तुम हमेशा दडबती रहोगी क्वीन फिर भी कुछ भी नहीं बताती हॉंग से रहा नहीं जाता वो क्वीन को लेने के लिए पैलेस में आ रहा था क्वीन के लोग कहते हैं तुम उसे अव सैटिस्फाइ कर नहीं सकते हैं जाकर क्या फायता फिर भी हॉंग वहाँ से निकल गया किंग के आदमियों ने इनकी जगे को ढून लिया था इस सब लोगों को मार डालते हैं हॉंग आगे चला गया तो बच जाता है बाद में हॉंग ने रियलाइस किया कि अगर वो फिर से पैलेस में गया तो सब कुछ चीज़े सिर्फ कॉंपलिकेट करेगा वो आपस आया पर देखा किंग के आदमियों ने क्वीन के सब लोगों को मार डाला था अब उसे लगा क्वीन को बचाना पड़ेगा वो वहाँ सेफ नहीं वो उसे बचाने के लिए जल्दी से निकल बढ़ता है क्वीन के साथ मिलकर हॉंग को बचाने के लिए पैलेस के जिन भी लोगों ने हेल्प की थी किंग ने उन सब लोगों को मार डाला उनके सब ये पैलेस के सामने लटका दिये हॉंग का फ्रेंड भी इसमें था ये सब देखकर हॉंग बहुत रोता है रात में हॉंग पैलेस में खुझ गया उसे जिसने भी रेजिस्ट कया उन सब को मार डालता है फाइनली किंग के बास आ गया उसने का तुमारी सुआर्ड उठाओ मैं तुम्हें फाइटिंग का चांस देना चाता हू ये दोनों फिर बहुत फाइट करते है किंग गयता है क्या तुम्हें सचूश में लगता है तुम मुझे हरा सकते हो हॉंग ने का कि मेरे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं किंग पूछता है क्या प्यार इतना ज़्यादा इंपोर्टन था हॉंग ने का तुम्हारी वज़े से मुझे प्यार हुआ मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ ये दोनों बहुत लड़े किंग ने हॉंग को इंजूर कर दिया था किंग उसे फिर से एक चांस जैता है कहता है अपनी तलवार नीचे फिक दो मैं तुमें जीने दूँगा हॉंग इसके लिए नहीं मानता इस फाइट में ये दोनों एक दुसरे को मार डालते है मरते मरते किंग ने पूछा क्या कभी तुमने उससे प्यार किया था हॉंग कहता है कि कभी नहीं हॉंग अवे भी थोड़ा सा जिन्दा है किंग की आदमी उसे मार डालते है इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है किंग ने अपने राज को बढ़ाने के लिए एक गलत रस्ता चूस किया जो से सही लग रहा था हॉंग ने भी रियलाइज नहीं किया पर उसे क्विन से प्यार हो गया उसी के लिए फाइनल उसे जान दीनी पड़ी किन भी हॉंग से बहुत प्यार करता था पर हमेशा उसे बिट्रेल ही मिला यह ट्रैजिक टेल एक अदम ह जो जो जातिया